प्रकाश विद्युत सेल प्रकाश विद्युत प्रभाव को प्रकाश विद्युत सेल की द्वारा प्रदर्शित किया जाता है प्रकाश विद्युत सेल एक ऐसी युक्ति है जिसमें प्रकाश उर्जा विद्युत उर्जा में बदलती है इसे कभी-कभी विद्युत नेत्र भी कहते हैं एक प्रकाश विद्युत सेल में एक अर्ध बेलनाकार प्रकाश सम्वेदी धातु पट्टिकासी उस्सरजक होती है और एक तार का लूप ए संग्रहक एक निर्वातित काच या क्वार्ज बल्ब में लगे होते हैं किसी वाय परिपत में एक उच्च विवो बैटरी B तथा माइक्रो अमीटर म्यूए के साथ सियोजित किया जाता है कभी-कभी पट्टिका C के इस्थान पर प्रकाश सम्वेदी पदार्थ C की एक पतली परत बल्ब की भीत्री सतह पर चिपका दी जाती है बल्ब के एक भाग को छोड़ दिया जाता है जिससे की प्रकाश इसमें प्रवेश कर सके जब उप्युक्त तरंग लंबाई का प्रकाश C पर पड़ता है तो इलेक्टरान उस्तरजित होते हैं ये प्रकाशिक इलेक्टरान संग्रहाग पर आकरशित हो जाते हैं किसी प्रकाश सेल से कुछ माइक्रो मीटर की कोटी की प्रकाशिक धारा प्राप्त की जाती है एक प्रकाश सेल प्रदीपन तिवरता में परिवर्तन कर प्रकाशिक धारा में परिवर्तन कर सकता है यह धारा नियंत्रन, तंत्र के चालन और प्रकाश मापक युक्तियों में उप्योग में लाई जा सकती है अवरक्त विक्रन के लिए सम्वेदी लेड सलफाइड के प्रकाश सिलों का उप्योग इलेक्ट्रानिक प्रज्वलन परिपतों में किया जाता है विज्ञानिक कारियों में प्रकाश की तिवरता को मापने के सभी अनुप्रयोगों में प्रकाश सेलों का उप्योग किया जाता है फोटोग्राफिक केमरों में प्रकाश मापक प्रकाश सेल का उप्योग आप्तित प्रकाश की तिवरता मापने में करते हैं स्वाचालित द्वार नियंतरक में प्रकाश सेल का प्रयोग द्वार प्रकाश विद्युत परिपत्म होता है। द्वार की ओर बढ़ते हुए व्यक्ति द्वारा प्रकाश सेल पर पढ़ने वाले प्रकाश पुण बांधित हो सकते हैं। प्रकाशिक धारा में अचानक होने वाले बदलाव का अपयोग द्वार खोलने के लिए मोटर को प्रारम करने में या अलार्म बजाने में किया जा सकता है। यदि वे विशाल कक्ष में एक-एक करके प्रवेश करते हैं, करते हों। इसका अपयोग याता या अपनियम तोड़ने वालों की पहचान के लिए किया जाता है। जब भी विकरण के एक किरणपुंज को अवरोधित किया जाता है, तो एक अलार्म बजाया जा सकता है। चोर अलार्म में पराबैगनी प्रकाश को सतत प्रवेश द्वार पर इस्थापित प्रकाश सेल पर डाला जाता है। भवन में उप्युक्त स्थानों पर कई प्रकाश सेल इस्थापित कर दिये जाते हैं। इस्था के क्रम विक्षन तथा टेलिविजन प्रसारान में किया जाता है। इसका उप्योग उद्योगों में धात की चादरों में शोटी त्रुटियों तथा छिद्रों को खोजने में भी किया जाता है। इस तरह ये थे प्रकाश विद्यो सेल के उप्योग। अभ्यास के प्रश्न दो। आयनिष्टीन का प्रकाश विद्यो समीकरण सिद्ध कीजिए। दहली तरंग लंबाई क्या है। आयनिष्टीन के प्रकाश विद्यो समीकरण से प्रकाश विद्यो प्रभाव की व्याख्या कीजिए। तरंग सिध्धान प्रकाश विद्यत प्रभाव को क्यों नहीं समझा सकता एक धातु का कार्यफलन दो दसमलो तीन इलेक्टान वोल्ट है उस पर 6800 अंगस्ट्रम का नारंगी प्रकाश पढ़ने पर इलेक्टान का उस सर्जन होगा की नहीं अब भ्यास के प्रेश्ण तीसरा बच्चूं आप जैसा की जानते हैं कि प्रकाश से संबंदित कुछ गुण जैसे प्रकाश का व्यतिकरण, प्रकाश का वीवर्तन और प्रकाश का ध्रुवन ये घटनाएं हम प्रकाश के तरंग सिध्धान्त के आधार पर समझा सकते थे आपने तरंग प्रकाश की में इन्हें विस्तार से अध्यन किया है इस अध्याय में आपने प्रकाश के विद्युद प्रभाव को देखा और साथ ही प्रकाश का एक और प्रभा होता है जिसमें हम जानते कामटन प्रभाव इस दोनों प्रभावों को हम प्रकाश के करण प के कुछ गुणों की व्याख्या आप उसके कण के आधार पर समझा सकते हैं इस तरह प्रकाश की प्रकृती जो हो गई दो प्रकृती हो गई एक कण की प्रकृती और एक तरंग की प्रकृती इस प्रकृती को हम द्वेत प्रकृती कहते हैं इस प्रकाश विद्युत और वहाँ उस उर्जा को लेकर के कई अपला इलेक्तरानी और वहाँ सत्य से सर्जित हो जाता है इस स्थसे कैसे कुछ गुण किंग सिध्धांध पर समुझा कि कुछ घुण हमने के सिध्धांध पर सम्झा जैसे प्रकाश्विध्यत प्रभाव और और कुछ गुण ऐसे होते हैं जैसे कि प्रकाश का सरल रिखा में चलना प्रकाश का परावर्तन होना प्रकाश का अपवर्तन होना इसे हम तरंग सिध्धान के आधार पर भी समझा सकते हैं और कण सिध्धान पर भी समझा सकते हैं इस तरह प्रकाश की द्वेत प्रकृति के ऑधार पर डी भ्रॉगली ने बताया कि हर विक्रण की दुएत प्रकृति होती है और उन्होंने कहा कि दर्ब्य और विक्रण पुरे ब्रंभान्ड में व्यापता है इसलिए हर दर्ब्य के साथ एक तरंग जुड़ी रहती है जिस तरंग को हम द्रभ्य तरंग कहते हैं और D बोगली ने एक समीकर्ण दिया जिसे हम द्रभ्य तरंग समीकर्ण कहते हैं feu लेंडा वराबर H upon P, आइए अब हम देखते हैं D बोगली का द्रभ्य तरंग समीकर्ण डी ब्रॉगली का द्रब्य तरंग समीकरण डी ब्रॉगली के अनुसार प्रत्यक गतिशील कण कभी तरंग के रूप में और कभी कण के रूप में व्यहवार करता है अर्थात प्रत्यक गतिशील कन के साथ तरंग जुड़ी हुई है जिसे D-Brogli तरंग या द्रब्य तरंग कहते हैं इसकी तरंग लंबाई D-Brogli तरंग लंबाई कहलाती है प्लांग के अनुसार एक फोटान जिसकी आवर्थी न्यू तरंग लंबाई लेम्डा है तो उसकी उर्जा E बराबर H न्यू होती है देखते हैं D-Brogli का द्रब्य तरंग समीकरम आपने देखा यदि आपतित फोटान की उर्जा E है H प्लांग नियतांग है और न्यूस की आवर्थी है यदि फोटान का द्रब्यमान M कन का माना जाए तो आइनिस्टीन के अनुसार उसकी उर्जा E बराबर M सी स्केर ये उसी फोटान का है जब वो कन के रूप में उर्जा था ये उसी फोटान की उर्जा है जब वो तरंग के रूप में था इसलिए एक वाया दो से एच न्यू एक्वल टू M C स्केर या एच न्यू अपान C स्केर एक्वल टू M या एच न्यू C इंटू C इक्वल टू M किन्तू C बराबर आप सभी जानते न्यू इंटू लेमडा तो एच न्यू न्यू लेमडा इंटू C बराबर M तो यह न्यू न्यू कैंसिल हो गया तो आपका गया एच बटे लेमडा बराबर M इंटू C मात्रा गुनित वेग आप सभी जानते सुमवेग होता है इसलिए एच बटे लेमडा बराबर P या लेम्डा बराबर H upon P लेम्डा एक्वल टू H upon P यही D ब्रॉगली का द्रब्यतरंग समीकरण है इसे D ब्रॉगली का द्रब्यतरंग समीकरण कहा जाता है D ब्रॉगली ने यहां माना की यहां समीकरण फोटान के साथ किसी भी द्रब्यकणों पर लागू होता है यदि कोई द्रब्यकण लेम्डा बराबर H बटे M द्रब्यमान का है और V वेक से चल रहा है तो उसके लिए भी यही सुत्रा लगेगा तो ध्यान दीजे यह फोटान के लिए हमने निकाला था पर D ब्रॉगली ने यह कहा कि यह किसी भी द्रब्यकणों के लिए लागू होगा और यदि कोई द्रब्यकण जिसका द्रब्यमान M है V वेक से गतिशील है तो लेम्डा बराबर H अपॉन M V या लेम्डा एक्वल टू H अपॉन P इस तरंग लंबाई को हम D ब्रॉगली तरंग लंबाई कहते हैं और इस तरंग को द्रब्यतरंग V कहते हैं इस प्रकार आपने दिखा D ब्रॉगली द्रब्यतरंग का समीकरण लेम्डा बराबर H M इंटू V यदि V बराबर 0 है तो लेम्डा बराबर अनन्त यदि V बराबर अनन्त है कि दो लेम्डा बराबर अनन्त है यदि V का मांद 0 रखा तो लेम्डा बराबर H बते जिए और किसी संक्ष्छा को 0 से भाग देते हैं उसका मानन्त होता है और यदि हमने V का माननन्त ले लिया तो लेम्डा बराबर 0 हो गया तो यह था आपका Om तरंग इसलिए द्रभ्य तरंग में जूकर सब की अनिस्चिता रहती है अथा इसे हाईजन बर्क के अनिस्टता सिद्धान पर बात करते हैं और उसके तरंग को बनाते हैं इसका मतलब क्या है कि द्रब्य तरंग उन्हीं कणों के साथ जुड़ी है जो गती में है यदि गतीशील कण आवेशित हो या अनावेशित उन सभी के साथ तरंग जुड़ी होगी डीव रौगली तरंग विद्युचुम्बक्य तरंग नहीं है क्योंकि विद्युचुम्बक्य तरंग आवेशित कणों से उत्पन होती है चुकि तरंग की इस्थिती का सही सही पता नहीं होता इसलिए द्रब्य कणों की तरंग प्रवर्ती में कण की इस्थिती का भी सही सही पता नहीं लगया जा सकता इसलिए कणों के साथ जुड़ी तरंगों की तरंग लंबाई में भी अनिशित्ता बनी रहती है आईए अब हम ने बताया कि ये जो रब्य तरंग है आवेशित कणों के लिए भी है तो ये इलेक्ट्रान के लिए किस प्रकार से इसका मानाएगा और तो सबसे पहले देखते हैं कि इस पर ताप का क्या प्रभा पड़ता है माना की किसी ताप टी पर गतिशील कण की गतिशील कण की कि गतिशील उर्जा इबराबर तीन बटे दो के बी टी ये टी उस गतिशील कण का ताप है टी कैलविन और के बी आपका वोर्ट्स बेन यतांक है आपने सुत्र पड़ा था लेमडा बराबार ह बटे पी किन्तु ई बराबार पी स्क्यार बटे टू एम तो देखिए टू एम ई एक्वल टू पी स्क्यार हो जाएगा तो अंडर रोट टू एम ई इक्वल टू पी यहाँ पर मान रख दीजिए तो लेमडा एक्वल टू एच अपान अंडर रोट टू एम इंटू ई एक्वान आपने निकला है तीन बटे दो के बी इंटू टी दो दो हड जाएगा तो लेमडा एक्वल टू एच अपान अंडर रोट थ्री एम के बी इंटू टू तो यह था तरंग लंबाई का ताप के साथ संबन्थ जहां के भी वोल्ट्स में नियतांक है टी गतिशील करण का ताप कैल्विन में है एच प्लांक नियतांक है आईए अब हम इलेक्ट्रॉन के लिए डी ब्रॉगली की तरंग लंबाई निकलेंगे आईए इलेक्ट्रॉन के लिए देखें इसकी तरंग लंबाई कैसे निकलेगी माना की इलेक्ट्रॉन पर आवेश इ तथा उसका द्रबिमान इस मौल एम है तथा उसे केप्टल वी विभ्वांतर पर त्वरित किया जिससे की वह वी वेक से चला तो उसकी गती जुर्जा बराबार एक बटे दो एम गुनित वी वर्गॉर्गॉ और यह गती जुर्जा ही किसमें बदलती है इस्थिती जुर्जा में और इस्थिती जुर्जा गती जुर्जा में तो का मानिया से रख लीजिए आप यह हमारा वी केप्टल वी है इस वी और इस वी में कन्फूज मत होई है भीतर में जो वी है वह भुवांतर है बाहर में जो वी है वह वेग है तो है तो एच अपान एम अंडरूट टू इवी बटे एम हल करेंगे तो एच अपान अंडरूट टू एम इवी यह एम आपका बाहर में था अंडरूट साइन के जब भीतर लेगा तो एम स्क्यार हो गया तो एम स्क्यार हटेगा तो एम बचेगा तो टू एम इवी अब देखिए दिया आप इसमें एच का मान रखो आइच आपने पलांक नियतांग शैदस सम्लोव चैए गुनित दस की घातरेंड चौन तीस जूल गुनित सेकंड अंडरूट टू एम का मान इलेक्ट्रान का द्रविमान 9.1 गुनित दस की घातरेंड 31 किलोग्राम इलेक्ट्रान का वेश 1.6 गुनित दस की घातरेंड 19 किलाम और यह वी आपका विभाव है अब आप इसके गुना भाग को हल करिए यह हमने इलेक्ट्रान का बताया था आप इसके गुना भाग को करि तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है तो के लिए ये वाला सुत्रे आपका लेम्डा इक्वल टू ह अपन अंडरोड टू एम इवी वी आपका विवांतर है अंगा स्ट्राम में हमने निकाला कोई मालो इसको निनो मीटर में निकालना चाह रहा होगा तो यह आपका होता है वन पाइंट टू टू सेवान अपन अंडरोड वी निनो मीटर तो जनरली हम तरंग लंबाई को उत्र दिमाग में रखिए अंडरोड 150 अपन वी वाला या 12.27 अब देखो यह इलेक्ट्रॉन के लिए था तो इसलिए आया किसी दूसरे कंड के लिए निकालेंगे जिस पर क्या वेश क्यों है तो लेंडा इक्वल टू एच अपन अंडरोड टू एम क्यों इन्टू वी हो कीन के नुसार एक ही समय पर किसी इलेक्ट्रान अथवा कोई और कन की इस्तित्ति एवं समवेग में नुथे दोनों को परिशिद रूप से मापना असम्भाँ है हमेशा ही कुष अनिस्चिता डेल्टी इस थी मैं और पेश अनिस्चित्त अल्ठीश समवेग में होती है डेल्टा एक्स तदा डेल्टा पी के गुड़न फ़ल की एक निम्नतम सीमा होती है जो ह बटे चार पाई की कोटी की होती है इसलिए डेल्टा एक्स इंटु डेल्टा पी बड़ा है या बराबर है ह बटे चार पाई से जहां ह प्लांक नियतांक है यदि डेल्टा एक्स टेंस्टू जीरो है तो डेल्टा पी को अनंत होना चाहिए जिससे की गुणनफल सुन्य नहीं हो इसी प्रकार यदि डेल्टा पी जीरो हो तो डेल्टा एक्स को अनंत होना पड़ेगा सामान्यता दोनों डेल्टा एक्स तता डेल्टा पी का गुणनफल सुन्य नहीं होता है देविशन तथा जर्मर प्रयोग इलेक्ट्रोन की तरंग प्रक्रती प्रायोगिक तोर पर सरप्रथम सीजे डेविशन तथा एलेच जर्मर के द्वारा 1927 में तथा स्वतंतर रूप से जीपी टामसन के द्वारा 1928 में सत्यापित की गई थी इन वेज्ञानिकों ने इलेक्ट्रोन के किरण पुंज का क्रिश्टलों से प्रक्रिणन के द्वारा विवर्तन प्रभाव का प्रेक्षन किया था देविशन तथा जर्मर की प्रायोगिक व्यवस्था सलगन चित्र में दर्शाई गई है इसमें एक इलेक्ट्रोन गन होती है जो एक टंगस्टन तन्तु एप की बनी होती है जिस पर बेरियम आकसाइड का लेप होता है इसे कम विभाव की बैटरी से गरम किया जाता है किसी उच्च वोल्टता उर्जा स्रोत द्वारा उप्युक्त विभाव के अनुप्रयोग से तन्तु द्वारा उस सर्जित इलेक्ट्रानों को एक्षिक वेक तक त्वरित किया जाता है इन्हें एक बेलन जिसमें इसके अक्ष के समानांतर पतले छिद्र होते हैं से पारित करके एक पतले किरनपुझ के रूप में समानतरित कर लिया जाता है इस किरनपुझ को एक निकल क्रिष्टल के प्रिष्ट पर डाला जाता है क्रिश्टल के परमाणों के द्वारा इलेक्टरान सभी दिशाओं में प्रकिर्णित होते हैं किसी दिशा में प्रकिर्णित इलेक्टरान किरणपुंज की तिवरता को इलेक्टरान समसूचक द्वारा मापा जाता है सम सुचक को वृत्ताकर्प मापनी पर घुमाया जा सकता है और एक सुग्राही गलिनोमीटर के साथ सेयोजित कर दिया जाता है जो धारा को अंकित करता है गलिनोमीटर में विच्छेप संग्राहक में प्रवेश करने वाले इलेक्टान किरनपुंज की तिवरता के अनुकरमानुपाती होता है इस उपकरण को एक निर्वात्तित कोष्ट में परिबद कर देते हैं समसुचक को वृत्ताकार मापनी पर विभिन इस्थितियों में गुमाकर प्रकिन्डित इलेक्टान किरनपुंज की तिवरता को विभिन अक्षांश कोणों के मान के लिए थीटा को मापते हैं जो की आप्तित और प्रकिन्डित इलेक्टान किरनपुंजों के बीच का कोण होता है प्रक्रिणनेत इलेक्टानों की तिवरता आई में प्रकिणन कौन-θीता के साथ परिवर्थन को विभुन्त्वर्ण विभुकों के लिए प्राप्त किया जाता है विभव के 44-68 वोल्ट के परास के लिए इस प्रयोग को संपन्न किया गया और डेविशन जर्मर्क प्रयोक के पलिणामों को दर्शाया गया यहाँ पाया गया कि एक तिक्ष्ण विवर्तन उच्चिस्ट के संगत एक प्रबल शिखर विभाव 54 वोल्ट तथा प्रकिनन कुण 50 अंस पर इलेक्टान वित्रण में प्रकट होती है एक विशिष्ट दिशा में शिखर का यहाँ प्रकटन क्रिस्टल के परमाणूं के समान अंत्राल की परतों से इलेक्टान के संपोशी व्यतिकरण के कारण होता है इलेक्टान विवर्तन मापन से द्रब्य तरंग की तरंग लंबाई सुन्य दसमलो एक चैप पांच नेनो मीटर प्राप्त होती है द्रब्य तरंग लंबाई लंबाई लंडा बराबर एच बटे पी से वी बराबर चववन वोल्ट के लिए इलेक्टानों का मान सुन्य दसमलो एक चैप नेनो मीटर प्राप्त होता है लंडा बराबर एच अपान पी इस सुत्र को हमने बदला था 1.227 अपान रूट वी नेनो मीटर वी का मान हमने 54 मोल्ट लिया तो लंडा बराबर 1.227 बटे अंडर रूट चववन नेनो मीटर बराबर 0.167 नेनो मीटर अता डी ब्रॉगली तरंग दैर्ग की सिध्धानतिक तथा प्रयोगों द्वारा प्राप्तमान उत्तम सहमती है डेविशन जर्मर प्रयोग इस प्रकार प्रभाश शाली रूप से इलेक्टानों की तरंग प्रकृति तथा डी ब्रॉगली संबन्द की पुष्टी करता है धातु का कार्यफलन फाइन आट बराबर दो दसमलो तीन इलेक्टान वुल्ट आप्तित प्रकाश की तरंग लंबाई लेम्डा बराबर छह हजार अंगस्ट्राम इस अंगस्ट्राम को मीटर में बदल दीजिए तो छह हजार गुनित दस की घात्रेण दस मीटर हम जानते हैं कि ई बराबर एच सी बटे लेम्डा ई का मान निकालना है एच का मान छह दसमलो छह तीन गुनित दस की घात्रेण चोंतिस सी प्रकाश की चाल है तीन गुनित दस की घात्रेण आट मीटर प्रतिसेकंड और लेम्डा का मान छह हजार गुनित दस की घात्रेण दस मीटर तो आप देखिए ये मीटर प्रतिसेकंड ये जूल इंटू सेकंड तो सेकंड सेकंड से कड़ गया मीटर से कड़ गया तो ये ये का मान आपका जूल में आएगा 6.63 इंटु 3 अपॉन 6 10 तु दी पावर माइनस 34 इसका आपका हो गया प्लस 8 ये हो गया माइनस 10 का उपर जाएगा तो प्लस 10 और नीचे में 1000 का 30 है तो ये आपका हो जाएगा माइनस 3 जूल हल करेंगे तीन एकम 3 तीन दो नीचे दो से भाग दे दीजे तो ये बराबार तीन दो नीचे ये दो तीया च्छे दो तीया च्छे दो एकम 2 दो पंचे 10 गुनित 10 की घातरेंड चो अठारा ये हटा तो ये आपका बज़ा 16 और 3 10 की घातरेंड 19 जूल 3.315 लिए तो इक्वल टू 3.315 एंटू 10 तू दीपावर माइनस 19 अपन 1.6 इंटू 10 तू दीपावर माइनस 19 तो ये आपका इलेक्ट्रान वोल्ट में कनवार्ट हो जाएगा तो ये हड़ जाएगा तो ये आपका हो जागा 3315 बटे 1600 ये लेक्ट्रान वोल्ट भाग देंगे तो आपका इका वैल्यू आ जाता है तू पैंट 07 एलेक्ट्रान वोल्ट ये हमान तो फाई नॉट से कम है अता इलेक्ट्रान का उस सर्जन नहीं होगा चूंकि ये हमारा जो कार्यफलन है वो ज़्यादा है और आपतित प्रकास की जो उर्जा है वहाँ उससे कम है अता इलेक्ट्रानों का उस सर्जन नहीं होगा आए देखते हैं दूसरा आंग्जेक प्रश्न दिया है आपतित प्रकास की आवरिती न्यू बराबर 6.0 इंटु 10 तु दी पावर 14 हर्ट्स आपतित प्रकास की उस सर्जन छम्ता पी बराबर 2.0 इंटु 10 तु दी पावर माइनस 3 वाट्ट फोटान की उर्जा इ नहीं मालूम प्रती सेकंड उस सर्जित फोटान एन निकालना है इसलिए उर्जा इ बराबर आपने सुत्रपड़ा एच न्यू एच का मान 6.63 इंटु 10 तु दी पावर माइनस 34 जूल इंटु सेकंड न्यू का मान 6.0 इंटु 10 तु दी पावर 14 हर्ज हर्ज इसको प्रती सेकंड भी कहते हैं इसको हल करेंगे तो चैनल इंटु 10 तु दी पावर माइनस 34 प्लस 14 तो जाता है थर्टी नाइन पाइंट दी पावर माइनस 20 जूल या E equal to 3.978 इंटु 10 तु दी पावर माइनस 19 जूल एक घरम निदर खिसका दिया तो आप देखिए इसको ऐसा भी लेख सकते हैं 3.98 इंटु 10 तु दी पावर माइनस 19 जूल यदि श्रोत से प्रती सेकंड उत्सर्जित फुटान एन हैं तो संच्रित छमतापी प्रती फुटान के उर्जा की एन गुनी होगी इसलिए P equal to N into E अपने को N चाहिए तो N equal to P upon E P आपका दिया है 2.0 into 10 to the power minus 3 वाट इसकी वाल्यू दिया 3.98 into 10 to the power minus 19 जूल तो देखे वाट आपका जूल पर सेकंड होता है अब इसको आप 20 upon 3.98 into 10 to the power 15 हल करेंगे तो N का लगभग माना जाता है 5 into 10 to the power 15 फुटान प्रती सेकंड तो इस तरह आपने देखा उस्तरजित फुटान की उर्जा 3.9 वाट गुनित 10 की घात उननीस जूल और उस्तरजित फुटानों की संख्या 5 गुनित 10 की घात 15 फुटान प्रती सेकंड है और है ना पांच पांच तो यह भी दो हुआ ना